Hello everyone, this is Swastik and you are watching college guide. तो यार एक नई वीडियो में स्वागत है आप सभी का। हम लोग पूरी तैयारी में लगे हुए हैं, किसी भी प्रकार से स्पॉट में admission लेना है। इसी दौरान आज 20 तारीख है। 20 तारीख से हमें जो नोटिस मिला था 17 तारीख के दिन, उसमें एक बात का जिक्र किया गया है कि 20 तारीख से आपका QUOTA admission शुरू हो रहा है, ठीक है। तो अब बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि भैया QUOTA admission 20 तारीख से शुरू हो रहा है, क्या यही spot admission होता है, क्या यह spot admission नहीं होता है? अच्छा, अगर मैं spot admission ले रहा हूँ तो मैं क्या QUOTA admission ले सकता हूँ, या फिर QUOTA admission लेना चाहूँ तो कैसे ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सब छोटी मोटी जितने भी डिटेल्स हैं इसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वैसे आपको अगर टाइम है, पहले पिछली वीडियो से कहता आ रहा हूँ कि देखो ये सारी वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। spot admission की हर एक जानकारी ज़रूर बारीकी से होना तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो अगर तुम्हारे पास टाइम है तब दस मिनट बैठ के देखो, नहीं टाइम है तो वीडियो छोड़ दो, कोई बात नहीं। दस पंद्रह मिनट बाद, जब आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद जब समय मिलेगा तब आराम से इत्मीनान से बैठ के देखना, ठीक है, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी बहुत खतरनाक होती है, ठीक है। अब चलो समझते हैं। समझने से पहले यार तुम लोग बहुत अच्छा रिस्पांस दिए पिछली वीडियो में, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपके सौ लाइक्स का मैंने टारगेट मांगा था, आपने सौ लाइक्स करके दिए, ठीक है। तो मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है कि भाई मेरी जो सब्सक्राइबर फैमिली है वो एक्टिव है। ऐसे ही आप लोग आगे भी लाइक्स और सब्सक्राइब करते रहना, ठीक है। तो मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाता रहूँगा, ठीक है। देखो यार तुम्हारे लाइक से बहुत अच्छा मोटिवेशन मिलता है, बूम मिलता है कि भाई हम और मेहनत करके काम करें, लोगों को पसंद आ रहा है चीज़, ठीक है। तो यार जितने लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने तो ये स्किप कर दिया होगा ये वाला पार्ट, लेकिन जितने लोगों ने भी सुना है ये सारा पार्ट, उनको बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच है आपके लिए, ठीक है। आप, आपकी वजह से बहुत अच्छा महसूस हो रहा है कि भाई मेरी सब्सक्रिप्शन फैमिली जो है वो भी आखिर एक्टिव है इस मामले में, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। चलो अब देखो यार कोटा की बात कर लेते हैं। QUOTA admission एक स्पेशल प्रोसेस होता है, ठीक है। किसी भी कॉलेज में, किसी भी जगह पे, कोई भी शिक्षण संस्थान हो, चाहे वो स्कूल हो, कॉलेज हो, ग्रेजुएशन वाला कॉलेज हो, कैंपस प्लेसमेंट वाला कॉलेज हो, या फिर वो एफिलेटेड कॉलेज हो, या फिर कनेक्टेड कॉलेज हो, किसी प्रकार भी कॉलेज हो, चार पांच तरह के कॉलेजेस होते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको मिलता है कोटा क्वालिफिकेशन, QUOTA admission, ठीक है। ये QUOTA admission होता क्या है, देखो फॉर एग्जांपल कोई बच्चा ऐसा होगा जो एनसीसी, आप समझ रहे हो एनसीसी, एक मिनट में काम करता हूँ, कोई ब्लैंक शीट ले लेता हूँ, ये यहाँ चलो ठीक है। एनसीसी, एनसीसी क्या होता है, नेशनल कैडेट कोर कमांडेंट, ऐसे करके कुछ होता है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर मान के चलो कोई ऐसा बच्चा है जो कराटे में चैंपियन है, ठीक है, तो वो ब्लैक बेल्ट है, ब्लैक बेल्ट है कराटे में और वो स्टेट लेवल तक खेल चुका है। या फिर कोई ऐसा बच्चा फॉर एग्जांपल कि फुटबॉल बहुत अच्छा खेलता है, ठीक है, और स्कूल टीम से या फिर कॉलेज टीम से फुटबॉल नेशनल लेवल तक, मतलब कि बिहार का नाम रोशन करके आया है, पटना का नाम रोशन करके आया है, या फिर समझो कि इंडिया में लेवल पे बिहार की तरफ से वो खेल चुका है, ठीक है। या फिर कोई ऐसा बच्चा जो क्रिकेट में अच्छा हो, या फिर कोई ऐसा बच्चा जो फाइन आर्ट्स में बहुत अच्छा हो। इसी प्रकार कोई एक्स सर्विसमैन, यानी जो पहले लोग आर्मी में रह चुके हैं, उनके बच्चे हों, या फिर कोई बच्चा जो PATLIPUTRA UNIVERSITY में जिसके माता पिता काम करते हैं उनका बाल बच्चा हो, ठीक है। तो वैसे लोगों के लिए एक स्पेशल कोटा होता है, उसी कोटा को बोलते हैं QUOTA admission, ठीक है। वो कोटा होता है QUOTA admission का, ठीक है, QUOTA admission। ये कोटा केवल उन्हीं बच्चों के लिए है जो इनको मैंने अभी डिस्कस कर रखा है आपको, ठीक है। तो ये आपको तभी इसमें admission मिलेगा जब आपके पास वो स्पेशल सर्टिफिकेट होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप एनसीसी की बात करें तो जैसे कल ही की बात है, टीपीएस कॉलेज पटना में एनसीसी के लिए सिलेक्शन हुआ, जिसमें से 55 लड़कों का और 14 लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो ये उनको एनसीसी का सर्टिफिकेट मिलेगा कि हाँ भाई ये सारे छात्र जो हैं सेना का एक छोटा सा, बहुत छोटा सा रूप है, इसमें हैं, ठीक है। तो उनको स्पेशल सर्टिफिकेट दिया जाएगा, उन बच्चों को सर्टिफिकेट मिलेगा जिस सर्टिफिकेट का ये बच्चे भविष्य में कई जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी प्रकार कोई अगर मान के चलो खेल से है, क्रिकेट से है, क्रिकेट का नाम सुनते साथ सब सभी खुश हो जाते हैं ना, क्रिकेट से है, फुटबॉल से है, तो उनको फुटबॉल इस क्रिकेट खेलने का स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट मिला हुआ होगा कि भैया ये लड़का जो है बहुत अच्छा क्रिकेट खेला है, स्टेट लेवल तक खेला है, बिहार की तरफ से इसने रिप्रेजेंटेशन किया है। तो ये जो सर्टिफिकेट होता है, ये सर्टिफिकेट फाइनली काम आता है आपको यहाँ QUOTA admission में, ठीक है। या फिर कोई एक्स सर्विसमैन है, कोई, अ, किसी के माता पिता अगर आर्मी में रह चुके हैं, सेना में रह चुके हैं, नौसेना में रह चुके हैं, एयरफोर्स में रह चुके हैं, मतलब समझो देश की सेवा कर चुके हैं, तो वैसे लोगों को स्पेशल अलाउंस दिया जाता है, ठीक है। अलग से आपको मतलब सब जगह रिजर्वेशन रहता है कि भाई इन्होंने इतनी मेहनत की है, इतना काम आया है देश के लिए, अंततः इनको भी थोड़ा सा, अ, हमें हमारी तरफ से बनता है कि हम इन्हें भी थोड़ी सी तरजीह दें। तो वैसे तरह पे एनसीसी वगैरह, फाइन आर्ट्स वगैरह और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनके ऊपर admission होता है। तो ये होता है QUOTA admission। QUOTA admission के लिए आपके पास संबंधित जो भी आप जिस भी कोटा में admission लेंगे, चाहे वो खेल कोटा हो, चाहे वो आर्मी वगैरह वाला कोटा हो, चाहे एनसीसी वाला कोटा हो, चाहे फाइन आर्ट्स वाला कोटा हो, या फिर आपने कुछ और रिप्रेजेंटेशन अच्छा काम कर रखा है तो उसका कोटा हो, उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। तो ये QUOTA admission का ये होता है, ये जो हर कॉलेज स्कूल करता है admission, उसके लिए है ये जो 20 तारीख से होने वाला है, ठीक है। तो जिनका भी, जो बच्चे जो छूट गया था जिनका admission, ना रजिस्ट्रेशन कर पाए, ना कोई और कारण से, या मेरिट लिस्ट में नाम आया लेकिन कॉलेज पसंद नहीं आया, तो वैसे बच्चे जो छूट गए थे, आप, आप टेंशन मत लीजिए। अगर आपका कोटा का सर्टिफिकेट है तब आप admission ले सकते हो, लेकिन मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे के पास नहीं होगा। तो हम में से जिनके पास भी नहीं है वो सारे के सारे ओपन मेरिट राउंड, ये जो स्पॉट होता है ओपन मेरिट राउंड, जहाँ पे कोई भी admission ले सकता है, वहाँ पे जाके admission लेंगे, ठीक है। अब कोई ऐसे बच्चे, कोई ऐसा बच्चा जो 2008, 2018 में या 2019 में ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ पास कर चुका है, लेकिन वो गैप ईयर हो गया उसका, वो उस साल admission नहीं ले पाया ग्रेजुएशन में, ठीक है, तो वो भी ओपन मेरिट राउंड में admission ले सकता है, लेकिन उसको गैप ईयर सर्टिफिकेट जो होता है वो देना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे देखो नीचे में नोटिस में दिया हुआ है, एक स्पेशल बात यहाँ पे दी हुई है आज 20 तारीख के बारे में।
कि the vacant seat in different courses and colleges of all the colleges shall be visible from बीस दस दो हज़ार बीस, यानी आज की तारीख से यहाँ सीटों का जो भी विवरण होगा दिखने लगेगा। लेकिन फ़िलहाल जब मैं वेबसाइट पे गया तो देखो दिखाई देता हूँ, पीपीयू की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। अब नोटिस के अनुसार 20 तारीख को आपका सीट का विवरण जो था आ जाना चाहिए था, ठीक है। एडमिशन पोर्टल पे क्लिक करने के बाद भी मिल सकता है आपको, और आपको यहाँ पे जो मैंने दिखा रखा है ये वाला मेन्यू बार यहाँ पे भी आपको मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए मेन्यू बार पे क्लिक कर लेते हैं। मेन्यू बार पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे में आ रहा है एग्जाम एडमिशन एग्जामिनेशन, मैंने सब समझा रखा है आपको पिछली वीडियोस में, आप उसको देख लेना। यहाँ पे फिर fill UG degree one admission form, उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरह का एप्लीकेंट लॉगिन मिलता है। इसमें कल परसों तक नीचे में ऑप्शन आ रहा था ब्लू कलर से कि सीट की अवेलेबिलिटी देखें, कॉलेज के आसपास की अवेलेबिलिटी देखने का, वो जो सेक्शन था वो हटा दिया गया है। कारण हटाने का यही है कि भैया अब उसमें चीज़ें अपडेट करके डाली जाएंगी, QUOTA admission हो जाएगा, उसके बाद चीज़ें उसमें अपडेट करके डाली जाएंगी। 20 तारीख से वैसे भी आ जाना चाहिए था, तो देखो रात तक शायद आ जाए, ठीक है। तो वो जो लिस्ट आएगी उसके अनुसार फिर हम लोग कॉलेज चूज़ करेंगे, ठीक है। अब एक वीडियो मैं और बनाने वाला हूँ कि जिस पे आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से सावधानीपूर्वक अब इस बार कॉलेज चुनना चाहिए। जो बच्चे एकदम डेफिनेटली सोच रहे हैं कि भैया मुझे कोई भी सब्जेक्ट मिल जाए मैं इसी कॉलेज में जाऊंगा, खैर उनके लिए तो कुछ नहीं हो सकता कि वो सोच रहे हैं कि भाई मेरे को A N COLLEGE ही मिल जाए चाहे कॉमर्स कॉलेज ही मिल जाए, तो वो तो अपना खैर पूरा उसी में भरेंगे ही। लेकिन जो बच्चे सोच रहे हैं कि मेरा साल बर्बाद नहीं होना चाहिए, मैं सब्जेक्ट मेरा जो है वो दूसरा नहीं मिल जाना चाहिए, मैं कोई भी कॉलेज में पढ़ लूँगा, तो वैसे बच्चों के लिए मैं एक वीडियो बनाऊँगा कि किस प्रकार आप सही कॉलेज चुनेंगे, ठीक है। और एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें ये बताऊँगा कि जिनका एडमिशन हो गया है लेकिन उनको कॉलेज पसंद नहीं आ रहा है, तो वो बच्चों को स्पॉट में जाना चाहिए या नहीं, ठीक है। तो अगले वीडियो में सारी डिटेल्स शेयर करेंगे। इस वीडियो के लिए इतने रखते हैं, लाइक और शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना नए हो तो। मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, till then stay connected, stay updated with college guide.